नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो में हम देखेंगे जो L & T का u powerbreaker रहता है, Air Circuit Breaker, उसको कैसे Maintenace किया जाता है और फिर उसका Safety क्या क्या सब रहते हैं, Safety Interlocks क्या क्या रहते हैं, वो सब कैसे काम करते हैं, उन सबको कैसे चेक करना है, इन सभी के बारे में मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा। तो जैसा कि देख रहे हैं दोस्तों, पूरा Safety रूल को follow किया गया है, प्रॉपरली शटडाउन प्रोसीजर को follow किया गया है, उसके बाद ही हम लोग ये Breaker में काम कर रहे हैं। तो पहले देखिए दोस्तों, उसका जो नीचे पोजीशन इंडिकेटर एक शटर रहता है दोस्तों, जैसा कि हर एक Breaker में रहता है, लेकिन इसी Breaker में और एक Safety इंटरलॉक दिया गया है दोस्तों। देखिए उसका जो इंडिकेटर का साइड में आपको एक होल दिखाई दे रहा है, जहाँ पे हम रैकिंग रॉड को घुसा के उसको रैकिंग रैकआउट करते हैं। उसी रॉड को अगर हम सर्विस पोजीशन हो या टेस्ट पोजीशन हो या आइसोलेट पोजीशन में रॉड को निकाल देंगे तो ये शटर बंद हो जाएगा। अगर शटर बंद नहीं होगा तो हम जितना भी ट्राई करें ये Breaker close नहीं होगा। ये उसका एक्स्ट्रा एक दिया है, यहाँ पे इंटरलॉक दिया है दोस्तों। रैकिंग रॉड को घुस, घुसा देंगे, जब पूरा आइसोलेट कंडीशन में आ जाएगा, रॉड को निकालेंगे तो अभी ये बंद होगा उसका शटर। अगर बीच में उस रॉड को निकाल देंगे तो ये शटर बंद नहीं होगा और उसी कंडीशन में ये Breaker कभी भी क्लोज नहीं होगा। ये उसका एक एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन दिया गया है दोस्तों। अभी हमने देखिए पूरा Breaker को उसका पूरा रैक आउट कर दिया है, पूरा बाहर निकाल दिया है, Maintenace पोजीशन पर ला लिए हैं और उसके बाद हमने इसका आर्क चूट को खोल रहे हैं। देखिए दोस्तों, आर्क, आर्क चूट को कैसे खोला जाता है, ऐसे तीनों आर्क चूट को हम खोल दिया क्योंकि ये 3 पोल का Breaker है। आर वाई बी तीनों फेज में ये तीनों आर्क चूट लगे हुए थे, तो हमने ये तीन आर्क चूट को खोल दिया है। तो आर्क चूट के अंदर आपको fixed contacts and moving contacts आपको दिखाई दे रहा है, वो भी बहुत ही क्लीन आपको नजर आ रहा है, लेकिन फिर भी हम Maintenace कर रहे हैं तो इसको हमको दोबारा क्लीन करना पड़ेगा। तो आगे देखिए दोस्तों कैसे हम इसको क्लीन करते हैं और फिर इस Breaker में और क्या-क्या सब Safety फीचर रहते हैं, तो इसीलिए हमको फ्रंट कवर को खोलना पड़ेगा। तो दोस्तों ये जो काम है आपको ये काम केयरफुल करना पड़ेगा, क्योंकि फ्रंट कवर खोलने के लिए आपको ये Breaker का जो स्प्रिंग चार्ज रहता है, स्प्रिंग को डिस्चार्ज करना पड़ेगा। लेकिन हमने आपको एक Safety का और दूसरा फीचर दिखाने के लिए हमने जानबूझ के उसका स्प्रिंग को अभी चार्ज कंडीशन में रखा है ताकि, ताकि हम आपको दूसरा Safety फीचर दिखा सके। देखिए दोस्तों, अभी ये येलो दिखाई दे रहा है नीचे आपका तो स्प्रिंग चार्जिंग इंडिकेटर है, ऊपर देखिए दो इंडिकेटर है, ऑफ लिखा गया है और नीचे वाला येलो दिखाई दे रहा है, यानी ये अभी स्प्रिंग चार्ज कंडीशन में है। दोस्तों हमने जानबूझ के आपको दिखाने के लिए ऐसा किया है ताकि और एक Safety फीचर आप देख सकें। दूसरा Safety फीचर है दोस्तों, अभी हमने पूरा आर्चूट को खोल दिया है। अभी क्या करेंगे, हम इसको चार्ज करेंगे, स्प्रिंग को चार्ज करेंगे। स्प्रिंग को चार्ज करने के बाद हम, हम इसको अभी क्लोज कमांड देंगे। लेकिन जैसा कि आप देख रहे थे दोस्तों कि पहले से ये स्प्रिंग चार्ज में है, तो इसीलिए ये अभी स्प्रिंग चार्ज नहीं ले रहा है।
और पूरा देखिए स्प्रिंग चार्ज में है। अभी हम इसको, इसका Safety इंटरलॉक को चेक करेंगे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है। अभी हम इसको क्लोज करने की कोशिश करेंगे। देखिए दोस्तों, क्लोज किया, ट्रिप किया, दोनों को प्रेस किया, लेकिन कुछ भी नहीं हो रहा है। यानी इसका मतलब है कि जब भी Breaker का स्प्रिंग चार्ज कंडीशन में रहेगा, अगर आप उसका आर्कचूट को खोल देंगे तो ये कभी भी क्लोज नहीं होगा या ट्रिप नहीं होगा। आर्कचूट को अगर आप खोल देंगे, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं कि आर्कचूट को हमने खोल दिया है, स्प्रिंग लेकिन चार्ज कंडीशन में है। हमने ट्राई किया क्लोज करने की, क्लोज तो नहीं हुआ, फिर हमने दोबारा ट्राई किया उसको स्प्रिंग को डिस्चार्ज करने की, यानी ट्रिप कमांड दबा देंगे तो स्प्रिंग डिस्चार्ज हो जाना चाहिए, लेकिन दोनों में ये काम नहीं कर रहा है। आर्कचूट को खोल देंगे तो दोनों में ये काम नहीं करेगा। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेफ्टी फीचर है, हमने इसको अभी चेक कर लिया, इसे खोल के हमने टेस्ट किया है तो हमें पूरा पता चल गया है कि इसका ये जो सेफ्टी फीचर ये सही काम कर रहा है, सेफ्टी इंटरलॉक सही काम कर रहा है। तो अभी हम दोस्तों, अभी हम इसको ब्लोइंग कर रहे हैं। हम इस, उसके बाद हम क्या करेंगे, टोटल पार्ट जितना सारा है Breaker का पार्ट्स का, हर एक पार्ट्स का हम इंस्पेक्शन करेंगे, कौन सा पार्ट कैसा काम कर रहा है, सही काम कर रहा है कि नहीं। तो देखिए पहले हमने इसको पूरा अच्छा तरह से ब्लोइंग कर दिया। ठीक है दोस्तों, अभी हम इसका हर एक पार्ट को बारीकी से देख रहे हैं। जैसा कि ये देख दिखाई दे रहा है आपको, ये है स्प्रिंग चार्ज मोटर और ये लिखा गया है 240 वोल्ट एसी में ये चार्ज होता है। उसके बाद देखिए उसका दो रिलीज लगे हुए हैं, एक है शॉर्ट रिलीज, दूसरा है क्लोजिंग रिलीज। और यहाँ पे देखिए स्प्रिंग चार्जिंग का हैंडल जहाँ, उसके बाद आ गया क्लोज ट्रिपिंग मैकेनिज्म, कैसे ट्रिप होता है, कैसे क्लोज होता है, ये भी हम बारीकी से देखेंगे, उसका मैकेनिज्म कैसे काम करता है। उसके बाद देखिए ये सब उसका कॉन्टैक्ट्स लगे होते हैं जहाँ पे कंट्रोल सर्किट का वायरिंग होता है। और ये है दोस्तों उसका ट्रिपिंग सर्किट, और उसका नीचे रहता है देखिए पूरा ट्रिपिंग सर्किट का अरेंजमेंट कैसे हुआ है, कैसे ये जो कनेक्शन आप देख रहे हैं, वायरिंग देख रहे हैं, उसका जो प्रोसेसर लगा हुआ है माइक्रो प्रोसेसर, उसका साथ ये वायरिंग हुआ है। और ये जो माइक्रो प्रोसेसर है ये मैट्रिक्स 4.5 वाला है। उसके ऊपर देखिए रेड वाला जो बटन आपको दिखाई दे रहा है वो है ट्रिप इंडिकेटर। ट्रिप इंडिकेटर यानी जब Breaker ट्रिप हो जाएगा तो ये जो रेड वाला इंडिकेटर है वो बाहर निकल आएगा और फिर उसको रीसेट करने के लिए उसको अंदर प्रेस करना पड़ेगा। ये ट्रिप इंडिकेशन होता है दोस्तों। अभी देखिए दोस्तों उसका दो रिलीज है, क्लोजिंग एंड ट्रिपिंग। तो ये दोनों रिलीज कैसे काम करता है उसको हम बारीकी से देख लेंगे, ट्रिपिंग अरेंजमेंट कैसा काम करता है दोस्तों। दोस्तों u power breaker के साथ मैट्रिक्स 4.5 या मैट्रिक्स 3.5 ऐसा माइक्रो प्रोसेसर रिले इसके साथ आता है। तो यानी ये Breaker को हम बाहर का रिले लगा के भी इसको हम ट्रिप कमांड भेज सकते हैं और इसका खुद का जो प्रोटेक्शन रहता है, माइक्रो प्रोसेसर रहता है, उसी से भी हम इसको ट्रिप करवा सकते हैं Breaker को। जैसे कि आपने देखा उसका माइक्रो प्रोसेसर साइड में Overload, short circuit, earth fault ऐसा लिखा था। तो यानी ये जो माइक्रो प्रोसेसर ये ये सभी प्रोटेक्शन भी कर सकता है, लेकिन ये कैसे काम करता है दोस्तों? ये जो माइक्रो प्रोसेसर है देखिए उसका पीछे एक आपको दूसरा रिलीज नज़र आ रहा होगा, यानी माइक्रो प्रोसेसर जब भी ट्रिप कमांड भेजेगा तो ये रिलीज को उधर से पिकअप करवा देगा। तो ये रिलीज के माध्यम से ये Breaker ट्रिप हो जाएगा। अगर हम पैनल के बाहर में, बाहर से उसको आउटसोर्सिंग करके इसको ट्रिप कमांड भेजेंगे, यानी आउटसाइड रिले लगाना पड़ेगा, तो वहाँ से भी हम कमांड भेज के इसको देखिए शॉर्ट जो रिलीज लिखा गया है कमांड वहाँ पे आएगा, फिर ये Breaker को ट्रिप करवा देगा। तो ये दो तरीके से काम करता है, खुद का माइक्रो प्रोसेसर से ये ट्रिप हो सकता है, अगर हम बाहर से हम रिले यूज करेंगे तो रिले के माध्यम से ये भी ट्रिप हो सकता है, और उसका एक क्लोजिंग कॉइल रहता है दोस्तों, ये उसका होता है। ये देखिए ट्रिपिंग ऐसे प्रेस हो जाएगा तो ट्रिप होगा। देखिए इसको प्रेस करेंगे तो उसका जो पीछे वाला साइड में वो भी अंदर जा रहा है। दोस्तों L & T का C power ACB के ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया है और उसका जो Maintenace procedure, इसका Maintenace procedure लगभग सेम है। Maintenance में हमको क्या करना है, जहाँ पे हम, हमें मूविंग पार्ट्स मिल रहे हैं, मूविंग पार्ट्स को हमें सही तरीके से लुब्रिकेशन करना है, फिक्स्ड एंड मूविंग कंटैक्ट्स का क्लीन करना है, सीआरसी का यूज करके उसको सब क्लीन करना है और उसका ट्रिपिंग और क्लोजिंग सर्किट ये दोनों को चेक करना है। लेकिन ये जो you power में C power से कुछ ज़्यादा ही safety फीचर दिए गए हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि safety में उसका जो शटर है, शटर क्लोज नहीं होगा तो ये क्लोज नहीं होगा, Breaker close नहीं होगा। अगर आर्चूट को हम पोजीशन में नहीं, नहीं रखेंगे, मान लीजिए किसी एक आर्चूट को हम निकाल देंगे तभी ये Breaker close नहीं होगा। तो ये कुछ safety फीचर ज़्यादा रहते हैं ये u powerbreaker में। अभी आपने देखा कि हमने आर्चूट को अभी क्लीन कर दिया है, तीनों आर्चूट को क्लीन करने के बाद अभी हम उसको दोबारा उसका पोजीशन में बिठा रहे हैं। देखिए दोस्तों ऐसे उसको पोजीशन में आप बिठा सकते हैं। और देखिए दोस्तों इसका जो आपको कहाँ पे लुब्रिकेशन करना है, कहाँ पे लुब्रिकेशन नहीं करना है, वो भी एक आपको जानने की चीज़ है। जैसा कि आप देखा कि जहाँ पे हम मूविंग पार्ट्स को देख रहे थे वहाँ पे हमने उसको लुब्रिकेशन, थोड़ा बहुत लुब्रिकेशन कर दिया है। और कौन सा लुब्रिकेंट का यूज करना है, कौन सा ग्रीज का यूज करना है, वो भी आपको मालूम होना चाहिए। तो इसके बारे में भी हम एक और एक वीडियो में आपको समझा देंगे कि कौन सा पार्ट को आपको लुब्रिकेशन, कौन सा लुब्रिकेशन का यूज करना चाहिए। तो जैसा कि देख रहे हैं दोस्तों, अभी हम इसको दोबारा अभी आर्चूट को बिठा दिया, अभी फिर हम इसको मैनुअली स्प्रिंग चार्ज कर रहे हैं। तो ये, ये जो टाइप का Breaker में, u power का Breaker में आपको स्प्रिंग चार्ज हैंडल को सात बार ऐसे अंदर दबाने से ये स्प्रिंग चार्ज हो जाएगा पूरा। लेकिन C power में इस, ये जो प्रॉब्लम था, C power में कभी कभी ये पंद्रह बार, सोलह बार, सत्रह बार ऐसे ऐसे करने से स्प्रिंग चार्ज होता है। अभी हमने जान जानबूझ के और एक आर्चूट को खोल दिया है। आर्चूट खोलने के बाद अभी हम उसको दोबारा क्लोज एंड ट्रिप कर रहे हैं, लेकिन ये नहीं हो रहा है, जैसा कि मैंने शुरुआत में भी आपको दिखाया था। अभी हमको, अभी हम इसका आर्चूट को दोबारा पोजीशन में लगा रहे हैं। पोजीशन में लगाने के बाद फिर हम इसको दोबारा क्लोज करने की कोशिश करेंगे, Breaker को क्लोज करेंगे। क्लोज करने के बाद अभी देखते हैं क्लोज हो रहा है कि नहीं। देखिए दोस्तों, अभी हमने इसको क्लोज किया, अभी देखिए पूरा क्लोज हो गया। ट्रिप किया फिर भी ये ट्रिप हो गया। दोबारा इसको फिर स्प्रिंग चार्ज करके देखते हैं। सात बार, तीन, चार, पाँच, छः, सात, और देखिए ये Breaker चार्ज हो गया। अभी इसको क्लोज कर रहे हैं, क्लोज हो गया, ऑन हो गया, ट्रिप कर रहे हैं, अभी ये ट्रिप हो गया। तो ये एक इम्पोर्टेंट सेफ्टी फीचर है दोस्तों ये Breaker का। अगर सात बार करने पर आपका ये स्प्रिंग चार्ज नहीं हो रहा है तो आपका कुछ गड़बड़ है। और स्प्रिंग चार्ज होने के बाद आर्चूट अगर पोजीशन से खोल देंगे तो ये कभी भी क्लोज नहीं होगा, अगर क्लोज हो रहा है तो भी प्रॉब्लम है। अभी हमने इसको जैसा कि आपने देखा कि तीन बार हमने इसको क्लोज एंड ट्रिप करके देखा, स्प्रिंग चार्ज हैंडल को चार्ज करके भी देखा, यानी ये सही काम कर रहा है, स्प्रिंग चार्जिंग हैंडल सही काम कर रहा है, आर्चूट का इंटरलॉक सही काम कर रहा है, और उसका जो रैक आउट रैक इन हैंडल जहाँ पे घुसता है उसका शटर भी सही काम कर रहा है। ये तीनों हमने अभी चेक करके देख लिया। अभी हम दोस्तों इसका माइक्रो प्रोसेसर जो रहता है उसको हम कैसे साफ करेंगे, कैसे उसको Maintenace करेंगे। जैसा कि दोस्तों मैं हमेशा बोलता हूँ कि Breaker का काम है, अगर Breaker में फॉल्ट आ जाए, शॉर्ट सर्किट फॉल्ट आ जाए तो Breaker तुरंत ट्रिप होना चाहिए। ट्रिप होना चाहिए मतलब इसका जो माइक्रो प्रोसेसर रिले है, मान लीजिए वो ट्रिप कमांड भेज रहा है, लेकिन उसका जो वायरिंग है, वायरिंग थोड़ा लूज है, तो फिर आपका रिले काम, रिले तो काम करेगा लेकिन Breaker ट्रिप नहीं होगा, क्योंकि Trip coil तक आपका जो सप्लाई है वो सप्लाई पहुंचना चाहिए। तो बीच में जो वायरिंग रहता है, अगर वो वायरिंग में थोड़ा बहुत लूज रहेगा तो Breaker आप ट्रिप नहीं होगा, ट्रिप कमांड ट्रिप रिले तक पहुंच नहीं पाएगा। इसलिए इसका जो माइक्रो प्रोसेसर है, माइक्रो प्रोसेसर को खोल के उसको साफ सुथरा कर लेना चाहिए, इसको सही तरीके से क्लीन कर लेना चाहिए। ब्लोइंग करके भी इसको क्लीन कर सकते हैं, और उसका जो वायरिंग को आप खोल के उसको डस्ट को वहाँ से निकाल दीजिए। प्रॉपरली क्लीन करने के बाद आप उसको दोबारा पोजीशन में लगा दीजिए। अभी आप देखेंगे दोस्तों जो माइक्रो प्रोसेसर से जो कमांड जाता है वो रिले तक का वायरिंग कैसे रहता है, फिर रिले जब ऑपरेट करता है तो इसको ये कैसे ट्रिप करता है।
इसको मैं अच्छे तरह से आपको दिखा रहा हूँ। देखिए दोस्तों, ये जो अंदर में आपको दिखाई दे रहा है वाइट कलर का कॉयल, वो है ट्रिपिंग कॉयल है, जो कि ये माइक्रो प्रोसेसर रिले से उसका कमांड जाएगा तो अभी उसका जो देखिए स्प्लंजर देखिए, वो स्प्लंजर आगे निकल जाएगा, फिर ये Breaker को ट्रिप करवा देगा। उसके देखिए स्क्रू हेड हेड का एक प्लंजर है, वो आगे उसको पुश कर देगा, तो ये Breaker ट्रिप हो जाएगा। अभी हम देखिए दोस्तों, इसको हम लगा रहे हैं, उसका जैसे खोले थे सही पोजीशन में सही वायर को हम लगा रहे हैं, कनेक्टर को लगा रहे हैं। उसके बाद हम इसको Breaker में फिक्स कर देंगे। दोस्तों ये जो माइक्रो प्रोसेसर रिले है, ये एक टच स्क्रीन वाला एक डिस्प्ले यहाँ पे मौजूद है, तो उसी डिस्प्ले के माध्यम से आप उसका सेटिंग, प्रोटेक्शन सेटिंग आप फिक्स कर सकते हैं। उसको प्रोटेक्शन सेटिंग अगर आपको क्या चाहिए आप उसे यहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं। आप उसका वोल्टेज, करंट, ये सभी रीडिंग्स आप यहाँ से देख सकते हैं। और ये बहुत ही आसान है उसका सेटिंग को देखना, सेटिंग को चेंज करना, कुछ भी काम करना है, ये ये बहुत ही आसान है। तो दोस्तों आज का इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको पूरा डिटेल में दिखाने की और समझाने की कोशिश किया है पूरी तरह से u power breaker जो L N T सीरीज का रहता है वो कैसा काम करता है, कैसे उसको Maintenace करना है, उसका safety फीचर्स क्या क्या रहते हैं, इसके बारे में मैंने आपको पूरा डिटेल में समझाया है। अगर आपको ये हमारा चैनल अच्छा लग रहा है, हमारा वीडियो आपको पसंद आ रहा है, तो आप हमारा वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर कीजिए दोस्तों। और आगे भी मैं आपको ये Breaker के बारे में बहुत सारा जानकारी भी आपको देने वाला हूँ, जैसा कि Breaker का आपको टेस्ट कैसे करना है, कैसे आप ये Breaker को टेस्ट करेंगे। ये तो हो गया Air Circuit Breaker, लेकिन वैक्यूम Circuit Breaker का Maintenace कैसे करना है, वैक्यूम Circuit Breaker को कैसे टेस्ट करना है, और दूसरा टाइप का जो Breaker सब रहते हैं दूसरा मेक का, उसका भी Maintenace, उसका टेस्ट कैसे करना है, ये सभी मैं आपको आगे आने वाले वीडियो में दिखाऊंगा।